भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर देश भर में तैयारियां चल रही हैं। बातचीत करने के लिए इस वक्त हमारे साथ हैं विश्व हिंदू परिषद के कार्याध्यक्ष आलोक कुमार जी। सर, पूरा देश इस वक्त राममय है, हम देख रहे हैं किस तरह से तस्वीरें आ रही हैं, हर जगह जश्न का माहौल है। इस वक्त की अगर हम तैयारी अयोध्या की बात करें तो तैयारी कहाँ तक पहुंची?
तैयारी अपने अंतिम चरण में है। अयोध्या सज गई है, संवर गई है। स्टेशन, रास्ते, रास्ते पे दोनों तरफ पड़ने वाले सरकारी और प्राइवेट भवन और स्वयं मंदिर, ये सब कुछ उत्सुकता से प्रतीक्षा कर रहे हैं रामलला के विराजमान होने का, उन साढ़े चार हजार संतों के आने का जो देश के 150 से अधिक मत पंथ संप्रदायों के हैं, दूरस्थ क्षेत्रों में रहने वाले जनजातीय संतों का, अनुसूचित समाज से आने वाले संतों का, जैन, बौद्ध, सिख परंपरा के भी, और उन ढाई हजार लोगों का जो भारत के समाज जीवन में बड़े लोग हैं, उद्योग में, व्यापार में, शिक्षा में और भी किसी क्षेत्र में, सब में। और ये अयोध्या केवल उस अयोध्या में नहीं होगी जो जहां कार्यक्रम और मंदिर है। विश्व में पांच लाख मंदिरों में सात आठ करोड़ हिंदू उस मंदिर को एक दिन के लिए अयोध्या मानेंगे, इकट्ठा होकर देखेंगे, खड़े होकर आरती गाकर सहभागिता करेंगे। इन सब चीजों की तैयारियां पूरी हो गई हैं। उत्साह से, उमंग से, आनंद से इस तीर्थ यात्रा के लिए लोग तैयार हैं।
भव्य आयोजन के लिए निमंत्रण भी लोगों को दिए जा रहे हैं। कल ही आप मोहन भागवत जी से भी मिले थे, खबरें भी आई थी कि आपने एल के आडवाणी जी से भी मुलाकात की थी। आपकी मुलाकात मोहन भागवत जी से कैसे रही और जब आडवाणी जी से मिले तब उन्होंने क्या कहा?
आडवाणी जी ने कहा कि मैं आना चाहता हूं। उनकी बेटी के साथ में लॉजिस्टिक्स डिस्कस हुए। उनके आयु और स्वास्थ्य के कारण से अनेक विशेष व्यवस्थाओं की आवश्यकता रहेगी। विश्व हिंदू परिषद ने उनको आश्वस्त किया है कि हम सब व्यवस्थाएं करेंगे, उनका आना महत्वपूर्ण है, वे आए, जितनी देर कार्यक्रम में रह सकें रहें। पूरे हिंदू समाज को उनकी उपस्थिति का बहुत आनंद होगा।
आडवाणी जी आ रहे हैं?
जी हाँ, आ रहे हैं।
तो उनके जब वो आएंगे, उनके स्वास्थ्य के लिए जो वहाँ पे सुविधाएं करनी है, वो सब चीजों को लेकर क्या बातचीत हुई?
हमने कहा कि आप व्यवस्थाएं बता दीजिए, जो भी व्यवस्थाओं की आवश्यकता होगी करेंगे।
जी। एक सवाल दूसरा कि इस पूरे प्रकरण को लेकर राजनीति काफी हो रही है। congress पार्टी ने कल ही जो है कह दिया कि वो इस पूरे आयोजन में हिस्सा नहीं लेंगे। वो ये कह रहे हैं कि आरएसएस और वीएचपी का ये पूरा कार्यक्रम है। वो ये भी कह रहे हैं कि इस पूरे कार्यक्रम को लेकर राजनीति की जा रही है, राजनीतिकरण किया जा रहा है राम मंदिर के उद्घाटन का।
मैं बहुत सारे आरोपों का उत्तर इस समय नहीं देना चाहता। ट्रस्ट ने तय किया कि प्रधानमंत्री आ रहे हैं तो वैसे ही विपक्ष के नेता को बुलाना चाहिए। हमने केवल भाजपा अध्यक्ष को नहीं बुलाया, उसी स्तर पर उसी सम्मान से हमने सब बड़े राजनीतिक दलों के अध्यक्षों को बुलाया है और congress पार्लियामेंट्री पार्टी के चेयरमैन के नाते सोनिया जी को बुलाया है। अगर राजनीति करनी होती तो इन सब नेताओं को निमंत्रण क्यों देते? सबको बुलाने का मतलब ये है कि अब विगत को भूल करके भविष्य के लिए सब मिल करके इस मंदिर को आगे बढ़ाएँ, ओन करें। जो नहीं आना चाहते उनकी इच्छा है, जो आएँगे उनका स्वागत करेंगे।
एक जो महत्वपूर्ण सवाल है अखिलेश यादव को लेकर, वो ये कह रहे हैं कि वो आपको पहचानते ही नहीं है और वो जिन लोगों को नहीं जानते हैं उनसे वो निमंत्रण स्वीकार नहीं करेंगे। इस तरह की बातों को आप किस तरह से देखते
पहली बात तो ये है कि मैं उनको निमंत्रण देने नहीं गया, वो उत्तर प्रदेश के लोगों ने सोचा कि कैसे देना है, पर उनका तर्क मुझे समझ नहीं आया। कोई ये कहे कि मैं डाकिए को नहीं जानता, कोरियर पर्सन को नहीं जानता, कोरियर बॉय को नहीं जानता, इसलिए मैं स्वीकार नहीं करूँगा। मेरा तो निमंत्रण नहीं है, मेरे घर में कुछ उत्सव भी नहीं हो रहा है, ये तो रामलला का उत्सव है और उस ट्रस्ट की ओर से निमंत्रण है जिस ट्रस्ट को सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर केंद्र सरकार ने बनाया है। तो इसमें आलोक को वो जानते नहीं जानते, ये कहाँ से बाधा बनता है? आएँगे तो अच्छा लगेगा।
हैं? एक आखिरी प्रश्न मैं लूँगा, आप विश्व हिंदू परिषद के कार्य अध्यक्ष हैं, मैं आपसे पर्सनली आप कैसा फील करते हैं जब इस तरह की चीजें आती हैं? लोग कहते हैं कि हम आयोजन में नहीं जाएँगे, कुछ लोग कहते हैं कि इसका राजनीतिकरण किया जा रहा है, कुछ लोग जो आप पर पर्सनल कटाक्ष करते हैं, इसको आप किस तरह से देखते हैं?
उन्नीस सौ चौरासी में जब ये आंदोलन शुरू हुआ, जिस समय उसके बाद में कार सेवा हुई, लखनऊ से अयोध्या लोग पैदल गए, गोलियों के सामने पुलिस की सीना खोल के खड़े रहे, मृत्यु आई तो उसको भी परिवार ने माना कि सार्थक हो गया था जीवन।
इन सबके दिमाग में कभी भी सत्ता नहीं थी। सत्ता लोगों को ललचाती है, मरने के लिए तैयार नहीं करती है। सत्ता का आकर्षण पद और महत्व का होता है, वो बलिदान का नहीं होता है। उन्नीस सौ चौरासी से पूरे हिंदू समाज ने इस आंदोलन को सफल किया। पैंसठ करोड़ लोगों ने तैतीस तैतीस सौ करोड़ रुपया दिया। एक कूड़ा बीनने वाली बहन ने चालीस रुपए की कमाई इकट्ठा किए थे, बीस रुपए दान कर दिए। हमने उसको बुलाया है इस कार्यक्रम में। तो फिर हमारी आंखों के सपने सत्ता के नहीं थे। पर यह ठीक है कि कोई राम जी के साथ खड़ा होगा, कोई विरोध करेगा, लोग इसको देखेंगे, लोग यथायोग्य व्यवहार करेंगे।
बात करेंगे तो अपनी बात रखते हुए विश्व हिंदू परिषद के कार्याध्यक्ष Alok Kumar जी, उन्होंने बताया कि तैयारियां पूरी हो चुकी है, लोगों को जरूर वहां पहुंचना चाहिए। कैमरामैन अंकित जैन के साथ मैं पीयूष मिश्रा, दिल्ली, आज तक।